Hello everyone, once again welcome to my channel flavours में पूजा। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही सिंपल सी और झटपट से बनने वाली सब्जी, जो कि है बेसन वाली अरबी की सब्जी। ये फटाफट से बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसको आप दाल चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं या फिर रोटी, पूड़ी, पराठे के साथ भी इसको अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं। आइए फटाफट से इसकी रेसिपी को भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है ये अरबी, उसको मैंने बॉईल कर लिया है। तो यहाँ 300 ग्राम अरबी लिया है, इसको छील लिया है और उसके बाद इसको इस साइज़ के पीसेस में मैंने कट किया है। तो बहुत ही छोटे पीसेस हमें नहीं करने हैं, थोड़े से बड़े ही पीसेस में रखने हैं। और बॉईल करते समय हमें इसको बहुत ही ज़्यादा गलाना नहीं है। तो इस तरीके से हम इसको बॉईल कर लेंगे कि ये पीसेस आसानी से अलग-अलग रहें। तो चलिए अब इनको फ्राई करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में डेढ़ टेबल स्पून तेल डाल दिया है सरसों का। आप कोई भी ऑयल यूज कर सकते हैं। जब तेल थोड़ा हमारा गर्म हो जाएगा, मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चुटकी हींग की। अगर आपके पास मार्केट में जो डब्बे वाला हींग आता है वो है तो आप थोड़ा ज़्यादा हींग यूज़ कीजिए। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अजवाइन। इस समय जो फ्लेम है गैस की वो मैंने स्लो कर रखी है। उसके बाद मैंने इसमें दो हरी मिर्च डाल दी है स्लिट करके। अब मेरे पास यहाँ पर है अदरक, जो कि मैंने बारीक चॉप कर लिया है। इन सभी चीज़ों को थोड़ी देर के लिए भून लेंगे, लगभग 10 सेकंड के लिए। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। सबसे पहले डाला मैंने हल्दी पाउडर, उसके बाद लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्ची थोड़ा हमें कंट्रोल करके डालना है क्योंकि हमने ग्रीन चिली भी डाली हुई है। उसके बाद जा रहा है इसमें धनिया पाउडर। अब इन मसालों को हम लो फ्लेम पर भून लेंगे। तो मसाले भून चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बेसन। तो यहाँ पर दो बड़े चम्मच बेसन लिया है मैंने और इसको लो फ्लेम पर भून लेंगे लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए। तो लगातार चलाना ज़रूरी है, अदरवाइज़ बेसन बहुत ही जल्दी लग जाता है। जैसे हम बेसन डालेंगे तो आप देख रहे हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा फ्रॉदी हो गया, यानी इस काफ़ी ज़्यादा झाग दे रहा है। तो बेसन भुनने के बाद इसमें जो हमारा बॉयल किया हुआ अरबी है उसको अब ऐड कर देंगे और इसको अब अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे जो हमारी अरबी है उस पर अच्छे से मसाले कोट हो जाए। अब इसमें ऐड कर देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक डालकर इसको अच्छे से आप मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पर सात से आठ मिनट के लिए कुक कर लेंगे और बीच-बीच में इसको चला भी लेंगे। तो बीच-बीच में चलाना ज़रूरी है, नहीं तो हमारी जो सब्ज़ी है वो नीचे से जल जाएगी।
तो देखिए अब सब्जी हमारी कुक हो चुकी है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला। गरम मसाला डालकर फिर से सब्जी को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे गरम मसाला भी अच्छे से मिक्स हो जाए। अब लास्ट में मैं ऐड कर रही हूँ इसमें नींबू का रस। तो यहाँ पर एक नींबू का रस मैंने लिया हुआ है और नींबू के रस को भी आप अच्छे से मिक्स कर देंगे सब्जी में। आप चाहें तो नींबू के रस की जगह अमचूर पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसको अच्छे से कुक करेंगे जिससे जो हमारा बेसन है वो काफ़ी क्रिस्पी हो जाए। तो देखिए सब्जी अब रेडी हो चुकी है। बेसन है वो अच्छे से अब क्रिस्प हो चुका है। तो जो सब्जी के ऊपर लेयर है बेसन की वो क्रिस्पी होनी चाहिए। अब लास्ट में ऐड कर देंगे हरा धनिया और धनिया को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्जी में। हमारी सब्जी अब रेडी हो चुकी है सर्व होने के लिए। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। तो ये रेसिपी बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप ये वीडियो फेसबुक और इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए। मैं मिलूँगी ऐसे ही एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching the video.